जहिन फ्रेंज आज हम बात करेंगे कि अब सेव की खेती किन किन छेतरों में 100% सफलता पुरवक करके अच्छी आमदनी इससे कर सकते हैं अब से कुछ साल पहले सेव की खेती हिमाचल परदेश और जम्मू कास्मीर में ही स्रिप की जाती थी क्योंकि वहां का मोशम अधिकतर मोशम ठंड का होता था और सेव की खेती ठंड के ही मोशम में की जाती थी यह गर्मी वाले छेतरों में नहीं होता था लेकिन इस बात को हमारे हिमाचल के हरीमन सर्मा जी ने गलत सावित कर दिया है उन्होंने एक ऐसा सेव का पौधा तयार किया है जो गर्मियों वाले छेत्रों में बहुत ही अच्छी तरह से फल फुल रहा है कुछ साल पहले हमारे दिल्ली के रास्तपती भवन के गार्डन में भी इस सेव के प्लांट को लगाया गया था और अभी दौजार एको KPाफी अच्छा इसमें फलन हुा है साथ ही जो हिमाचल या जम्मुकास्मीर के सेव के में जो क्वालिटी जो टेश्ट होता था वही toach same बिलकुल इस पौधेकि शेव में बिल्कुल सेव कौास्मीर में अलावा राजस्थान पंजाब हरियाना बिहर के कई किसान इस 1990 एपल प्लांट को लगाना शुरू कर चुके हैं और अभी कुछ किसान हर्याना और रायस्थान के इसमें अच्छा का सा मुनापफ़ कर रहे हैं। अगर आप भी इस Hariman 99 को लगाना चाहते हैं, तो डारेक्ट आप Hariman Sarma से कॉंटाक्ट कर सकते हैं। आप Google पे सर्च करिएगा Hariman Nursery तो डारेक्ट आपको Hariman सर्माजी का नर्सरी आपको लिखाई देगा, उनका contact नंबर भी वहाँ पर रहता है, तो उनसे आप contact करके उनसे आप online पौधा भी मंगा सकते हैं. सबसे जरूरी चीज़ के जो सेव का पोधा लगाने का मौसम है यह दिसंबर से लेकि जन्वरी तक सबसे अच्छा मौसम माना जाता है, अगर आपको सेव का पोधा लगाना है, तो आप अभी order करके मंगा सकते हैं, क्योंकि अभी सर्द्यों का मौसम चल रहा है, अगर वीडि अगर आपको से लेकिंग का मौसम माम यह दिसंबर से अभी तक सबस्द्यों का माम अज़।